जापान में डॉक्टरों की एक बड़ी जमातने ये इतहात किया कि गरम पानी से इलाज के 100% निताईज हासिल होते हैं जिन में से चंद ये हैं शदीद सरदर्द, माईग्रेन, हाई बलड पेशर, खून की कमी, जोडों का दर्द, दिल की धरकन का एक दम तेज या आहिस्ता हो जाना, मिर्गी का इलाज, चर्बी, कॉलिस्टरॉल, शदीद खांसी, बेचैनी, दर्द, दमा, काली खांसी, रगों की ब्लॉकिज, मेदे का तर्श हो जाना, मसाना, पिशाब और इससे मर्बूत सारी बिमारियां, मेदे का अलसर, भूग कम लगना, और हर बिमारी जो आँख, कान, गले से मर्बूत है, मजगूरा बाला तमाम बिमारियों से निजात हासल करने के लिए, इसका तरीका इलाज भी जानिये, हर रोज 45 मिनर तक कुछ भी खाना पीना नहीं, और फिर हर खाने के दो घंटे बाद तक पानी बिलकुल नहीं पीना, बाज लोग इपतदा में चार ग्लास नहीं पी सकते, तो वो आहिस्ता आहिस्ता इसको चार ग्लास तक पहुँचा दें, पानी से मुख्तलिफ बिमारियों का इल 45 दिन ना कान गला, 20 दिन खवातीन की बिमारियों, 15 दिन दिल और इस से मुतलिक बिमारियों, 30 दिन शदीद सरदर्द और माईग्रेन, 3 दिन खून की कमी, 30 दिन चर्बी कॉलिस्ट्रोल, 4 महीने, मिर्गी और फालिज, 9 माह, सास, दमा की मुश्किला, 4 महीने, तिपे कदी इन में भी गरम पानी नाचते से पहले बहुत फवाइट का हामिल बताया गया है, और इसकी बहुत ताकीद हुई है, तो जुर्बा करके देखें, लेकिन ठंडे पानी के क्या नुक्सानात हैं, बोली सीना का फरमान है कि ठंडा पानी अगर आपको जवानी में बिमार न कर चर्बी इससे चिपक जाती है, मौफिच आते हुए वो लोग जो जिगर ट्रांस्प्रांट के मुंतजिर हैं, उसका असली सबब यही ठंडा पानी है, दरसल ठंडा पानी मेदे के अंदरूनी परदों को मुतासिर करता है, और शुगर का सबब बनता है, ठंडा पानी मेद असमान यासर शामी को अजास देजिए, अल्लाँ खाफिज